नालंदा जिले के रहुई प्रखंड के चिलकीपुर गाँव में स्थित सोमेश्वर धाम अपनी भव्यता और आध्यात्मिक शक्ति के लिए जाना जाता है। मई फरीदा पंचायत में स्थित यह मंदिर भगवान शिव को समर्पित है और करीब 100 वर्ष पुराना बताया जाता है। दो वर्ष पूर्व लाखों रुपए की लागत से इस मंदिर का जीर्णोद्धार किया गया था। बिहार राज्य धार्मिक न्यास परिषद द्वारा पंजीकृत यह मंदिर नालंदा के उन चुनिंदा मंदिरों में से एक है जो अपनी आध्यात्मिक महत्ता के लिए प्रसिद्ध हैं। मंदिर के संरक्षक संजीव सिंह के अनुसार इस पवित्र स्थल पर आने वाले भक्तों की सच्ची मनोकामनाएँ अवश्य पूरी होती हैं। उन्होंने बताया कि मंदिर तक पहुँचने के लिए पहले कोई सड़क या रास्ता नहीं था। उनके प्रयासों से और बिहार सरकार के सहयोग से मंदिर तक जाने के लिए सड़क का निर्माण किया गया है। प्रत्येक वर्ष Mahashivratri और Sawan Purnima के अवसर पर मंदिर में विशेष पूजन का आयोजन किया जाता है। अगले महीने 19 अगस्त को Sawan Purnima के दिन बनारस के ज्ञानी पंडितों द्वारा विशेष पूजन किया जाएगा। सोमेश्वर धाम न केवल आध्यात्मिक आस्था का केंद्र है, बल्कि स्थापत्य कला का भी उत्कृष्ट नमूना है।
कि अभी चिल्कीपुर जो मई फरीदा पंचायत के रहुई प्रखंड अंतर्गत आता है, यहाँ पे अभी श्री शिव शक्ति मंदिर का जो है दो वर्ष पूर्व जो है जीर्णोद्धार का काम किया गया था। इस मंदिर का जो है जीर्णोद्धार करने में करीब 45 से 50 लाख रुपया की लागत आया था। इसमें करीब जो है 5 मई 2022 को मंदिर का जीर्णोद्धार का कार्य किया गया था। तो यहाँ सबसे अहम जो समस्या था वो पानी का था। इसके लिए मैं अभी जो यहाँ के वर्तमान जिलाधिकारी नालंदा महोदय जो हैं उनका मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि उन्होंने आ, मैं उनके साथ चर्चा किया इस बात को लेकर के, उन्होंने जो है बड़ी गंभीरता से इस बात को लिया और विद इन वन वन वीक के अंदर यहाँ पे चापाकल का जो है निर्माण कराया। नालंदा ज़िला में आप जानते होंगे कि नालंदा ज़िला में जो है गिना चुना मंदिर जो है बिहार राज्य धार्मिक न्यास परिषद में जो है रजिस्टर्ड है और ये मंदिर को अभी जीर्णोद्धार हुए मतलब लगभग दो दो साल ही हुआ है। वैसे तो ये मंदिर बहुत पुराना है, करीब 100 वर्ष पुराना है, लेकिन दो वर्ष पहले जो है इसका जीर्णोद्धार का काम हुआ है और बहुत कम समय में आपको बता दूं कि जो है बहुत कम समय में जो है यह मंदिर बिहार राज्य धार्मिक न्यास परिषद पटना में निबंधित हुआ है और वहाँ के आदेशानुसार 11 सदस्यीय समिति जो है बनाया गया है। उसका हम जो है संरक्षक है। इसका नाम है श्री शिव शक्ति मंदिर न्यास समिति। मंदिर तक जाने के लिए सड़क का व्यवस्था नहीं था, मतलब मंदिर पे पहुंचने के लिए कोई रास्ता नहीं था। तो इस कार्य के लिए वर्तमान सरकार जो है बिहार सरकार, उन्होंने भी जो इस मंदिर के लिए बहुत सहयोग किया है। उन्होंने एक पूर्व में मंत्री थे श्री जयंत राज जी, जो उन्होंने जो है इस काम को सहयोग दिया जो है और करीब 60 लाख के लागत से यहाँ पे रोड लाया, तब जो है यहाँ पे जनता तक जो है मंदिर तक पहुँच पा रहा है जो। हाँ, हर साल जो है, हर वर्ष जो है Mahashivratri को और Sawan Purnima के दिन जो है विशेष पूजन किया जाता है, रुद्राभिषेक वगैरह किया जाता किया जाता है। आने वाला समय में 19 अगस्त को सावन के पूर्णिमा के दिन जो है यहाँ पे फिर से विशेष पूजन होगा और बनारस के ज्ञानी पंडितों द्वारा पूजन किया जाता है, रुद्राभिषेक किया जाता है।